नमस्कार, आप देख रहे हैं TNP NEWS. मैं हूं आपके साथ दीपिका ओझा। अग्निपथ योजना के खिलाफ देश भर में चल रहे प्रदर्शन में रेलवे संपत्ति को भारी नुकसान हुआ है। रेलवे सूत्रों के मुताबिक तकरीबन 500 करोड़ से ज्यादा की रेलवे की संपत्ति का नुकसान हुआ है और बाकी का भी अंदाजा लगाया जा रहा है। देश भर में ट्रेनों में आग के चलते तकरीबन 100 कोच का नुकसान हुआ है। एक कोच की कॉस्ट 2 करोड़ होती है, यानी करीब 200 करोड़ से ज्यादा के रेल कोच जले हैं। इसके अलावा 7 इंजन जले हैं। एक इंजन की कॉस्ट 15 करोड़ रुपए होती है। इसके हिसाब से तकरीबन 105 करोड़ रुपए के इंजन जले हैं। इसके अलावा रेल ट्रैक और स्टेशन पर जो नुकसान हुआ है उसका अंदाजा लगाया जा रहा है। वहीं भाजपा सांसद वरुण गांधी ने एक बार फिर से बीजेपी सरकार पर निशाना साधा है। अग्निपथ योजना में लगातार हो रहे बदलावों को लेकर अपनी ही सरकार पर हमला बोलते हुए ट्वीट किया। वरुण ने ट्वीट कर लिखा कि जिस तरह से इसमें कुछ घंटों के भीतर ही लगातार बदलाव किए गए, उससे साफ जाहिर होता है कि योजना बनाते समय सभी बिंदुओं को ध्यान में नहीं रखा गया था। इससे पहले भी कल वरुण गांधी ने एक वीडियो मैसेज करके प्रदर्शनकारियों से संयम बरतने की अपील की थी। वरुण गांधी ने लिखा कि सैन्य अभ्यर्थियों के इस संघर्ष में मैं हर कदम पर साथ खड़ा हूं। आप सभी से निवेदन है कि धैर्य से काम लें और लोकतांत्रिक मर्यादा बनाए रखते हुए अपने ज्ञापन विभिन्न माध्यमों से सरकार तक पहुंचाएं। सुरक्षित भविष्य हर युवा का अधिकार है, न्याय होगा। दिल्ली से जबलपुर जाने वाली स्पाइस जेट विमान की इमरजेंसी लैंडिंग करवाई गई। जानकारी के अनुसार दमकल विभाग को कॉल कर बुलाया गया था। दमकल के मुताबिक टर्मिनल 1 के रनवे 10 पर सकुशल लैंडिंग करवाई गई। हालांकि यह नहीं बताया गया कि इमरजेंसी लैंडिंग क्यों हुई, इसकी जांच की जा रही है। बता दें कि इसमें क्रू समेत 82 पैसेंजर्स थे। तो वहीं राजधानी दिल्ली के कई प्राइवेट स्कूलों पर आर्थिक तंगी के कारण ताला लग गया है। इसमें कई play school, middle school, primary school और सेकेंडरी स्कूल शामिल हैं। बता दें कि कोरोना महामारी से जूझ रहे 150 स्कूलों को संचालकों ने बंद कर दिया है। स्कूलों में बच्चों की संख्या काफी कम होने के कारण यह फैसला लिया गया है। वहीं कुछ स्कूलों ने तो अपने आप को मिडिल तक सीमित कर दिया है। Delhi state public school management association के अध्यक्ष आरसी जैन ने बताया कि कुछ ने निदेशालय को बिना बताए स्कूल पर ताला लगा दिया है, जबकि कुछ अगले साल तक बंद करने की तैयारी में है और कुछ निदेशालय को बता चुके हैं। भारी बारिश के बाद आई बाढ़ और भूस्खलन से पूर्वोत्तर इलाकों में तबाही मची हुई है। असम, मेघालय, त्रिपुरा और अरुणाचल प्रदेश में लाखों लोग इस बाढ़ से प्रभावित हुए हैं। बता दें कि यहाँ कई लोग बेघर हुए हैं, कई लोगों की फसलें नष्ट हो गई हैं, सड़कें टूट गई हैं और रेल मार्ग बाधित हुए हैं। यहाँ आई प्राकृतिक आपदा के कारण लोगों को काफी ज्यादा कठिनाइयों का सामना करना पड़ रहा है। लोग आप राहत शिविरों में रहकर इस आपदा को शांत होने का इंतजार कर रहे हैं। असम और मेघालय में बीते दो दिनों में बाढ़ और भूस्खलन में इकतीस लोगों की मौत हो गई है। असम के 28 जिलों में करीब 19 लाख लोग प्रभावित हुए हैं। चलिए फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। खबरों को विस्तार से जानने के लिए हमारी वेबसाइट www.tnpnews.in पर विजिट करें। धन्यवाद।